बहुत ही हास्यास्पद है कि आईआरसीटीसी लैंड फॉर जॉब के मामले में जो सीबीआई इंक्वायरी चल रही है, लालू जी के परिवार से पूछताछ हो रही है और विपक्ष केजरीवाल, प्रियंका गांधी और कांग्रेस के सारे लोग आरजेडी सहित, जेडीयू के सहित भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगा रहे हैं। मैं इन सभी को याद दिलाना चाहता हूं कि मार्च 2009 में जो आज के लालू जी के घनिष्ठ मित्र हैं ललन सिंह जी और शिवानंद तिवारी जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस मामले का खुलासा किया था और व्हिसल ब्लोअर का काम किया था। अब 2009 से 2014 तक किसकी सरकार रही केंद्र में? कांग्रेस की सरकार थी। जिस वक्त इस मामले में सारी प्रक्रिया एफआईआर से लेके सब चीजें पूरी हो चुकी है, ये जांच की प्रक्रिया का ऑनगोइंग प्रोसेस है जिसके तहत सीबीआई पूछताछ कर रही है, कोर्ट के परव्यू में इंक्वायरी चल रही है। अब लालू जी, जिन लोगों ने लालू जी पर आरोप लगाया आज उनके साथ बैठे हैं। मैं तो पूछना चाहता हूं कि ये कांग्रेस और जदयू के साथ लालू परिवार का और आरजेडी का रिश्ता क्या कहलाता है? और अब इन लोगों को कोई भी बात अगर लालू जी के पक्ष में नजर आती है, वही ललन सिंह, नीतीश कुमार और शिवानंद तिवारी जिन्होंने लालू जी के खिलाफ ये मामले बनाए, तो सक्षम न्यायालय में लालू जी के पक्ष में अपने तथ्य प्रस्तुत करें। सीबीआई के खिलाफ कोई बात है तो उसमें भी कोर्ट में जाएं। ये एक जांच की प्रक्रिया है। और भ्रष्ट की नीति जो नीतीश कुमार क्लेम किया करते थे तथा कथित सुशासन बाबू, आज सीबीआई पर सवाल उठा रहे हैं, कोर्ट को भी कटघरे में डाल रहे हैं। नीतीश कुमार जी जवाब दें कि क्या चारा घोटाला मामले में और आईआरसीटीसी मामले में लालू जी पाक साफ हैं?
ये कहा जा रहा है कि महागठबंधन की जो पूर्णिया रैली हुई थी या फिर महागठबंधन की सरकार बनने से भाजपा के लोग जो हैं वो ज़्यादा आक्रोशित हैं और वो उनको डर सताने लगा है 2024 का। तेजस्वी बोल रहे हैं कि ये तो मैं बचपन से देख रहा हूँ सीबीआई हमारे यहाँ रेड पड़ते हुए।
एक अबोध बच्चे के नाम से जो तेजस्वी जी आज कह रहे हैं, करोड़ों रुपए की जमीन जायदाद आखिर किसने खरीदी? ये तो लालू जी के खिलाफ जो आईआरसीटीसी मामला बना, लैंड फॉर जॉब, जॉब, इसमें सबूत सारे इकट्ठा करने का काम ललन सिंह, शिवानंद तिवारी, नीतीश कुमार जी के संरक्षण में इन्होंने किया।
मैं तो कह रहा हूं कि मार्च 2009 में ललन सिंह शिवानंद तिवारी ने जेडीयू ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस मामले का खुलासा किया था। उसके बाद इस मामले में केस दर्ज हुए, एफआईआर दर्ज हुए, सीबीआई इंक्वायरी सेटअप हुई। ये 2009 में जब इस मामले का खुलासा हुआ उसके बाद से 2014 तक किसकी सरकार थी? भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ बयानबाजी कर इन लोगों की राजनीतिक दुकान चलती है। जो तथाकथित धर्मनिरपेक्षता और तुष्टिकरण की जो ये राजनीति करते हैं, तो बीजेपी के खिलाफ स्लांट पुट करने से, बीजेपी के खिलाफ अनर्गल प्रलाप करने से इनकी राजनीति की दुकान सजती है। ये यही कर रहे हैं। नहीं तो आईआरसीटीसी मामले में लालू जी को कोई सवाल है तो नीतीश कुमार, ललन सिंह और शिवानंद तिवारी से पूछें। भारतीय जनता पार्टी को नाहक घसीट रहे हैं। अब जब मामले का खुलासा हुआ उसके अगले पांच साल तक 2009 से 14 तक कांग्रेस की सरकार थी केंद्र में, सीबीआई इंक्वायरी कब सेटअप हुई? लालू जी को यह टाइमलाइन आम जनता को बताना चाहिए और जनता को भरमाकर बरगलाकर आप बीजेपी के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, यह तो हल्की बात है। अब यह सत्य साबित हो गया है कि राजनीति के लिए लालू प्रसाद यादव जी, आरजेडी, नीतीश कुमार, ललन सिंह, शिवानंद तिवारी जैसे लोग किसी भी हद तक गिर सकते हैं, किसी भी स्तर तक उतर सकते हैं। और इन लोगों ने एक दूसरे के खिलाफ जो मुहिम छेड़ा, अनर्गल प्रलाप किया, जो घोटालों का रहस्योद्घाटन किया, तो आज सब मिल गए हैं तो ये क्लीन चिट चाह रहे हैं, किस आधार पर?